नमस्का आए उससी आयो जर्खन की टोप 25 पर मुख खबर जानते हैं द्रोपदी मुर्मु ने सीवु सुरेन और सीम हमान से की मुलकाद नडिये की और से राश्ट पती पद की उमिद्वार द्रोपदी मुर्मु सुमु अर की साम जे अमें मुख्य मंतरी हमान से मुलकाद की इस दौरान अपने पक्ष में समर्थन की अपील की इस मौके पर केंद्रिय मंत्री अर्जुन मुंडा और पूर्णा देवी बीजेपी परदेश अध्यक्स दिपक परकास एवं केंद्रिय राज्य मंत्री अर्जुन मेगवाल भी उपस्थी थे बताया गया कि आदिवासी उमिद्वार होने के नाते द्रौपदी मुर्मू ने जेमेम सीबू सुरेन और मुकी मंत्री हमान सुरेन से समर्थन की अपील की है बता दे कि राष्टपती चुनाओ में जेमेम की ओर से समर्थन की घोसना फिलाल नहीं की गई है लेकिन जिस तरह से द्रौपदी मुर्मू के जार्खन आगमन पर सीए में मंसुरेन ने स्वागत करने समधी ट्वीट किया है इसे राइनिती गल्यारे में यह चार चा तेज होगा यह की जामू मो जल्द ही इसकी घोसना करेगी जारखन में दक्षिन मानसुन की सेक्रेता के बीच सोमवार को नीम्न दाब का छेतर बना हुए है राज्जे के दक्षिनी भाग में नीम्न दाब का छेतर बनने रहने के परभाव से कोलान परमंडल के पूर्वी और पच्मी सिम्भूम के अलावा सिम्डेगा में कुछ जगों पर भारी बारिस हुई बता दे कोलान परमंडल से सटे मध्य भाग के भी कुछ जीलों में में गर्जन बजरपात के साथ बारिस हुई मौसम केंद्र के मुताविक पिछले 24 गंटे के अंदर राज्य में सबसे अधिक बारिस गढ़वा जिला के भावनादपूर में 95 मिलिमीटर दर्च किया गया है जारखन में तेजी से बढ़ रहा कुरोना संक्रमन जारखन में कुरोना संक्रमन का मामला धिरे धिरे फिर बढ़ने लगा है राज्य में कुरोना का एक्टिव केस 300 के पायर हो गया है वहीं राजधानी राची में 119 एक्टिव केस हो गया है राजधानी में बढ़ते कुरोना संक्रमन के मामलों को देखते हुए DC छवी रंजन के अध्यक्षता में जीला COVID-19 टास्क पोर्स की बैठक सोमवार को हुई इस बैठक में COVID-19 जाज का दारा बढ़ाने का निदेश दिया गया वहीं लोगों से सतर कराने की अपील भी की गई बता दे COVID-19 के संग्रमन की रोक्ताम के लिए जीला अस्तर पर बनाएगा सभी को सांगों के साथ DC छवी रंजन ने बैठक की इसमें सभी सेल के सीनियर पदादिकारियों के साथ अने समंधी पदादिकारी भी उपस्ती थे सिल्पी नेहा तिर्की ने अंग्रेजि में ली सपत को रहा है मैं इसे सविकार करती हूँ उन्होंने कहा छेतर की जानता ने जो भरुसा जताया है उस पर खारा उतरने का कोशिस करूंगी उन्होंने कहा गरीबों की आवाज बनूंगी सपत ग्रहन समारों में सीलपी नेहा तिर्की के पीता वामांडर के पुरोव बिधायक बंधु तिर्की जे एमेम की बिधायक हफिजूल हसन कॉंग्रेस से रामेशवर उरां रायस ठाकूर दीपिका पांडे रायस ठाकूर आधी उपस्तित थे जारखन के सभी स्कूलों में लगाये जाएंगे कोरोना भैक्सिनेशन कैम्प कोरोना संक्रमन के बढ़ने की असांका को देखते वे रांची जीला पसासन की ओर से ब्यवस्ता दुरूस्त करने की कवाईद सुरू कर दी गई है उपायुक्त छवी रंजान ने कोवीड-19 के संक्रमन के रोक्ताम के लिए जीला अस्तर पर बनाये गए सभी कोसांगों के साथ बैठक की बैठक में उन्होंने भैक्सिनेशन को लेकर कहा कि सभी स्कूलों में माइक्रोब प्लान बना कर भैक्सिनेशन कैम्प लगाए इसमें सभी सेल के वरिये पताधिकारी के साथ अने सम्मधित पताधिकारी उपास्थी थे बैठक के दवान उपायुक्त ने टेस्टिंग, ट्रेसिंग, ट्रीटिमेंट के साथ बैक्सिनेशन को लेकर सम्मधित पताधिकारी को अवस्वक दिशा निर्देश दिये IAS पूजा सिंगल मामने में सुनवाई 12 जुलाई को भारतिय प्रसासनिक सेवा की जारखन कैडर की अधिकारे पूजा सिंगल की जमानत याजका पर सुनवाई हुई जमानत याजका को लेकर आज हुई सुनवाई में ED की विशेस अदालत में सुनवाई हुई जहां E.D. ने आदालत से रीजवाइंडर जमा करने का समय मांगा मांग पर विचार करते हुए आदालत ने रीजवाइंडर जमा करने का समय मद देते हुए अगली तारीक मुकरर की ED की बिसेस अदालत ने अगली सुनवाई के लिए 12 जुलाई की तारिक तैक किया है बता से चले कि भरष्टाचार के आरोप में निलंबी था है फिलहाल जेल में है रांची एरपोर्ट पर द्रोपदी मुर्मू का जोरदार स्वागाद भाजपा और उसके सोयोगी दलो की ओर से राष्ट पदी पद के लिए चुनाओ लल रही द्रोपदी मुर्मू सोमवार दोपर रांची पहुझी बिसा मुंडा यारपोर्ट पर उनका बिसेस बीमान जैसे ही लेंड किया उनके समर्थकों का उत्ता चौगुना बढ़ गया हाथ जोड़कर और पुस्प वार्षा कर जब लोगों ने उनका स्वागत किया तो उन्होंने भी हाथ जोड़कर सबका अभिवादन सुईकार किया बता दे रांची के बीरसा मुंडा यारपोर्ट से बाहर निकलने के बाद कड़ी धूप में इंतजार कर रहे लोगों ने मोबाइल से उनकी तस्वीर लेनी शुरू कर दी हर कोई उन्हें अपने मोबाइल कैमरे में कैद करना चाहा था अस्थानिय लोगों को 75% रोजगार देने की मांग रांची जिले में रोजगार देने की मांग परवान चड़ रही है बता दे अस्थानिय बिधायक से लेकर मोख्य मंति तक मामला पहुंचाया जा रहा है इसी करम में चड़री सरना समिती के प्रतिनिधी मंडल विधायक खिजरी राजेस कक्छप से भेट कर भगवान बिर्शा मुंडा अस्मिरिती पार्क को अस्थानिय लोगों को संचालन देने की मांग की है ताकि यहां के अस्थानिय युगाओं को रोजगार का उसर मिल सके चड़री सरना समिती के केंद्री अध्यक्स बबलु मुंडा ने कहा कि राज सरकार द्वारा अस्थानिय लोगों को पशदर पत्यस रोजगार देने की मांग की गई क्रिशक मित्रों का धर्ना समाप्त हरताल जारी क्रिशक मित्रों का 14 दिनों से चल रहा धर्ना सोमवार को क्रिशी मंत्री की पहल पर समाप्त हो गया क्रिशी मंत्री के साथ वार्ता में क्रिशक मित्रों का 4 सदस्य प्रतिन इधी में मंदल परदेश अजग साशी भगत परदेश महासची सुभा सिंग सत्याना दूबे और असोक यादो सामिल हुए किरिशी मंत्री ने धरना समाप्त करने का एगरा करते हुए कहा कि सरकार किरिशक मेत्रों कमांदे लागू करने प्रदिर संकल्पित है परंतु मांदे लागू करने के पुर्व बहुत पहलूगों पर विचार करना होगा जिसमें मंत्री समदित पतादिकारी एवाम सीएम की समती अवसक है इसलिए 29 जुनाई से सुरू हो रहे विधान सभासत्र के दिन सबों के साथ बैठाक होगी जिसमें क्रिशक मित्रे के भी दोनेता सामिल किये जाएंगे जारखन में बजरपात से 10 दिन में 50 से ज्यादा की मौत जारखन में बजरपात से मौत की संखे लगातार बढ़ रही है बीते 10 दिनों में 50 से भी ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है आगे भी आसमान में बरसाती बादल जैसे जैसे गहराएंगे बजरपात होगा जिससे मोतों का आकला बढ़ने का अनुमान है बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का छेतर बना हुआ है इस वज़े से दक्षिन पच्छी मानसुन आगे बढ़ रहा है महसम विभाग के पुरोमान के अनुसार दस जुलाई तक राजे के कई इलाकों में तेज बारिस के साथ साथ बजरपात के भी असार है सावन में उनईस्व पूलिस बलो की होगी देवघर में तैनाती देवघर में दो साल के बाद आस्था का महा कुम्भ लगने वाला है इस बार सरधालोग की संख्या में काफी जाफा भी होगा सरधालोग की संख्या में अनुमानित बढ़ोतरी के मदर नजर देवघर पूलिस लगातार सुरक्षा को लेकर मुआयना कर रही है और सरधालोग की सुरक्षा ब्यवस्ता के लिए तमाम संख्या अन्थरों का उप्योग करते हुए ब्यवस्ता में जूटी हुई है बता देवघर सुबाख चंद्रजाट फिर नियंतरन के लिए लगातार रण निती बना रहे है इस बार 2009 से ज़्यादा पूलिस बलो और पूलिस पतादिकारियों की प्रतिन्युक्ति की जाएगी 29 जुलाई से जहारखन विधान सभा का मानसुन सत्र 29 जुलाई से शुरू होगा या सत्र 4 अगस्त तक चलेगा इसके लिए संसाध्य कार्यमंत्री आलमगीर आलम ने प्रस्ताव कैबिनेट को भेज दिया है कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद इसे सहमाती के लिए राजेपाल को भेजा जाएगा कांग्रेस बिधायक दल की बैठाक में बिधायक दल के नेता सह संसद्य कार्यमंत्री आलमगीर आलम ने इसकी जनकारी दी बता दे बिधायक दल की बैठाक के बाद उन्होंने कहा कि मांसुन सत्र में पक्ष के साथ साथ बिपक्ष के बिधायक सोजोग दे इसमें प्रशनों ध्यानाकर्शन और सुन्यकाल के माध्यम से विधायक अपने छेत्र हीत वरा राज हीत की समस्याओं को उठा सकते हैं अगनीपत योजना को आपस लेने की मांग ज़ारखन परदेश युआ कोंग्रेस अध्यक्ष अभिजीत राय ने किंडर सरकार से अगनीपत योजना को वापस लेने की मांग की है उन्होंने कहा है कि केंडर सरकार ने अगनीपत योजना लाकर देश की युआओं के भविष के साथ खिलवार करने का काम कर रही है साथी देश की सुरक्षा परनाली को भी कमजोर करने का काम किया है जब तक अगनिपत्य योजना वापस नहीं ली जाएगी यूआ कंग्रेस के नेता करकार्ता सलक पर उतर का बिरोद करते रहेंगे जब तक अगनिपत्य योजना के बिरोद में पलामु जिल्या यूआ कंग्रेस की ओर से सुमवार को उपायुक्त कर्याले पर परदसन किया गया सियम हमांत्र ने 512 क्लोर की योजनाओ का किया सिलन्यास और उधगाटन मुख्यमंत्र हमांत्र सुमवार को धनबाद पहुंचे सहर के गोल्फ ग्राउंड में मुख्यमंत्र ने धनबाद के लिए 512.14 क्लोर की योजनाओ का सिलन्यास और उधगाटन किया सियम ने 18,946 लावकों के बीच परिसंपतियों के बितरन के साथ 174 ब्यक्तियों को नियुक्ति पत्र भी सौपा अपने संबोधन के दो अनबोखे मंत्र हमांसुरे ने मंच से अधिकारियों को चेतावनी भी दी वैसे अधिकारी जो लोगों की समस्याओं को नहीं सुन रहे उनकी निग्रानी की जा रही है उन अधिकारियों पर गाज गिरना लगबग तया है सहायक अभियनता नियुक्ति ममले में 14 जुलाई को फैसला जारखन हाई कोट के जस्टिस टाये संकर की अधालत में सहायक अभियनता नियुक्ति की प्रारंबिक परीचा में अरक्षन देने के खिलाव दाखिल अच्का पर सुनवाई होई सभी पक्षों की बहुत पूरी होने के बाद अधालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया उमीद जताई जा रही है कि अधालत 14 जुलाई को फैसला सुनाईगी सुनवाई के दोरान महा दिवक्त राजी रंजन की ओर से अधालत को बताया गया कि सहायक अभ्यांता न्युक्ति की प्रारंबिक परीचा में जेपी एस्टी की ओर से कोई आरक्षन नहीं दिया गया आरक्षित सिरेनी साभी के लिए होती है आठवी उर्दू का प्रशन पत्र गलत मामला में सिक्छक संग मिला जेक अध्यक्ष से जार्चन राज उर्दू सिक्छक संग का एक प्रतिनिधी मंडल महासेचीव आमीन आहमद के नेतरीत में सोमवार को जेक अध्यक्ष डाक्टर अनिल कुमार महतो से जेक कर्याले में मिला प्रतिनी धी मंडल ने ग्यापन सौपकर जेक अध्यक्ष को बताया कि आठवी बोड टॉर्म टू पर एक्षा दू अजर बाइस के उर्दू बिसा में प्रशन पूचे जाने के कायान बचों को काफी कट नहीं हुई जिससे ज्यादतर बचचे अनितुर्न होगा यहाँ इस्कूली बच्चों ने सोपी द्रपदी मुर्मू की पेंटिंग राश्ट पदिपद की उमिदवार द्रपदी मुर्मू से इस्कूली बच्चों ने होटल B&R में मुलकाथ की MMK School की Hate Girl वरिशा की बनाई पेंटिंग से द्रोपदी मुर्मू काफी परभावित होई Schoolी बच्चों से उन्होंने पूछा किवा बड़ी होकर क्या बनना चाहती है जिसके बाद बच्चों ने कहा किवा उनकी अधर्स है जिसके बाद द्रोपदी मुर्मू ने बचों को पढ़ लिकर अच्छा इंसान बनने का अशिर्वाद दिया ज्यारखन में PhD करने वालों को नई बेवास्था से होगा नुकसान ज्यारखन के विश्वविद्यालों से PhD करने वाले अभ्यार थी यहां के कॉलेजों में सहायक प्रध्यापक के पद पर होने वाले न्योक्ती में फिचर सकते हैं इसका कारण यह है कि न्योक्ती में PhD के लिए अब अंक सम्बंधित विश्ववविद्यालों की नैक ग्रेडिंग के अधार पर मिलेंगे जार्खन के विश्व बिद्याले के इस थितिया है कि नैक ग्रेंडिंग में ही वे पिछड़े हुए है राई सरकार ने सहायक प्रध्यापक नियुक्ति को लेकर नियमावली में बदलाव कर रही है जिसमें नैक ग्रेंडिंग को अधार बनाया गया है इसका ड्राफ्ट तयार कर लिया गया है जिस पर सावी विश्व बिद्याले से सुझा मांगा गया है काक्षा नौवी और एगारवी की कोपियों का जाच परिक्षा सेंटर पर नौवी वह एगारवी के दूसरे चर्ण की बोर्ड परिक्षा जीन केंद्रों पर होगी वहीं पर कॉप्यों का मुल्याकन किया जाएगा जारखन एकेडमी काउंसिल ने इस समंद में जीलो को दिसार निदेश जारी कर दिया है जीलो को भेजे पत्र में कहा गया है कि परिक्षा के बाद उतर पुस्तिकाई समंदित केंद्र पर ही सुरक्षित रखी जाए किसी केंद्र पर उतर पुस्तिकाई रखने की समुचित वेवस्ता नहीं है तो उसे दूसरे केंद्र पर रखा जा सकता है लेकिन उतरपुस्टि का कमुलयांकन समाधित केंदर के सिख्श को द्वारा ही किया जाएगा रिम्स में दो दिन बाद सुरू होगी जिनोम सिक्वेंसिंग मसीन क्यूबिक फ्लोरो मीटर मसीन अमेरिका से रिम्स पहुँच गई है अब दो दिन बाद रिम्स में जिनोम सिक्वेंसिंग की जाज शुरू हो जाएगी सिक्वेंसिंग की जाज से वाइरस और बैक्टेरिया के नए वेरियंट की जनकारी राजे में ही हो जाएगी इसे डॉक्टर समय रहते उसे बचाओ का उपयोग ढूंट पाएंगे और सरकार उसके हिसाब से निर्देश भी जारी कर पाएगी बताद देश से पहले कुरोना के बड़ते संक्रमन और स्वास मंत्राला की निर्देश पस्वास विभाग ने जिनोम सिक्वेंसिंग की जाज भूने स्वार के लेप से कराने का निर्देश दिया था जार्खन के रिया तिर्की मिस इंडिया 2022 के फाइनल में बाहर रियातिर की फेमिना मीस इंडिया 2022 के ग्रेंड फिनाले में जारकां का परतिनिधित्व करने वाली पहली आदिवासी यूती बनी है, हलाकि फाइनल में वह दोर से बाहर हो गई, फाइनल सो डाउन के तहट रेप वाक रभिवार की रात आठ बाय से शुरू हुआ, मुंबाई का जियो कन्वेंशन सेंटर में हुए कारेकरम में पुरे देश से अमतिम रूप से चैनित आठ यूतिया सामिल हुई जैक इंटर स्टेट टॉप टेन में 78 विद्यार्थियों में से मात्र 17 सरकारी स्कूल के, जारखन में 510 सरकारी प्लस टू स्कूल हैं, लेकिन इंटर 2022 के तीनो संकावे के स्टेट टॉप टेन में सामिल कूल 78 विद्यार्थियों में से मात्र 17 सरकारी प्लस टू स्कूलों से हैं बता दे 49 टॉपर्स इंटर कॉलेज के हैं इन प्लस टू स्कूलों में तीन बार सिस्कों के नियुक्ति भी हो चुकी है लेकिन यहां ना विद्यार्थी पढ़े और नहीं इनका रिजल्ट कॉलेज से बेहतर संभा हो पाया बिजली बिभाग से धनबाद की जनता त्रोस्त बिजली बिभाग की मनमानी से धनबाद के लोग परिसान हैं देर से बिजली का बिल मिलने से लोगों को सबसीडरी का लाभ भी नहीं मिल पा रहा है वहीं आम जनता के साथ साथ जन परतिनीदी भी इसका बिरोध कर रहे हैं ब वाजबा विधायक राज सीनहा ने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा है कि उन्होंने जानता को लूटने का पर्यास किया है सरकार सबसीडरी पर बंदिस लगा कर चौनने का काम कर रही है देवघर में पीए मोदी के आगमन की तयारी जोरो पर देवघर यारपोर्ट के उधगाटन कारकरम में पधान मंतरी नेंद मोदी के आगमन को लेकर तयारी तयज हो गई है देवघर यारपोर्ट में जहां उधगाटन समारो की तयारी की जा रही है वहीं देवगर कॉलेज मैदान में 20 साल जनसभा की त्यारी के लिए पंडाल का निर्मान शुरू हो गया है बतादे पंडाल बनाने में परधान मंत्री के सभी सुरक्षा मानकों का ख्याल रखा जा रहा है यारपोर्ट पर उद्घाटन समारो सभा में 300 और देवगर कॉलेज मैदान की जनसभा में 10,000 लोगों के बैठने की बेवस्ता की जा रही है कॉलेज मैदान में 1,000,000 वर्ग फीट छेतर में पंडाल बनाया जा रहा है पंडाल निर्मानकार को देखने गोड़ा सांसद डाक्टर निसिकान दूबे सुबा सुबे देवगर कॉलेज मैदान पहुँचे और जरूरी निर्देश दिये CM के करीबियों सेल कंपनियों के मामले की सुनवाई टली CM के करीबियों के सेल कंपनी चलाने और CM को लीज खनन आवन्टित करने के खिलाप दायरे आज के पर मंगलवार को सुनवाई नहीं होने के असार है मंगलवार को चीप जरूरिक डाक्टर रवीर रंजन और जरूरिक सुजित नरायन पर 6 के अदालत नहीं बैठेगी मामला इससी अदालत में मंगलवार को सुनवाई के लिए सुचिवत की गई थी मामले की सुनवाई की तिति अभी निधारीत नहीं की गई है इसे आज क्या पर अब अगले सापता सुनवाई होने की संभावना है धन्यवाद